अब तक हमने Stem की संरचना को विस्तार से देखा है। अब हम उस पर मौजूद अलग-अलग हिस्सों पर नजर डालते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब पत्तियाँ, फूल और फल हैं। चलिए हम पहले पत्तियों से शुरू करते हैं। असल में एक पत्ती क्या है? पत्ती एक पतली सपाट संरचना है। क्लोरोफिल की मौजूदगी की वजह से ये ज्यादातर हरे रंग की दिखाई देती है। जरा रुकिए, क्या आपने क्लोरोफिल नाम पहले सुना है? पौधे के शरीर में इसकी जरूरत क्यों है? क्लोरोफिल हरे रंग की पिगमेंट है जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में मुख्य भूमिका निभाती है, यानी कि जिस प्रक्रिया से हरे पौधे अपना खाना खुद बनाते हैं। चलिए अब एक पत्ती की संरचना पर ध्यान केंद्रित करते हैं। पत्ती के सपाट और चौड़े हरे रंग के हिस्से को लीफ ब्लेड या लैमिना कहते हैं। पत्ती का यह हिस्सा आमतौर पर धूप में रहता है क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस करता है। पत्तियाँ Stem के साथ एक छोटे स्टॉक से जुड़ी होती हैं जिसे पेटियोल कहते हैं। अगर आप पत्ते को गौर से देखेंगे तो आप उनकी सतह पर पतली लकीरों को देख पाएँगे। क्या आपको समझ आया ये क्या है? खैर, इन्हें वेन्स कहते हैं। वेन छोटी पतली पाइपलाइन की तरह हैं जो खाना और पानी के ट्रांसपोर्ट में हिस्सा लेती हैं। अब आप एक बात बताइए, क्या सभी पत्तियों में एक ही तरह के वेन्स होते हैं? जी नहीं, वेन्स में व्यवस्था का एक विशिष्ट पैटर्न होता है और पत्ते में वेन्स की इस व्यवस्था को वीनेशन कहते हैं। ऐसी कौन सी व्यवस्था है जो हम देख सकते हैं? एक प्रकार की व्यवस्था तब होती है जब वेन्स नेटवर्क की तरह एक संरचना बनाती हैं। इसे रेटिकुलेट वेनेशन कहते हैं। रेटिकुलेट वेनेशन को बरगद, आम और कटहल जैसे बहुत से पेड़ों की पत्तियों में देखा जाता है। दूसरा प्रकार है जिसमें वेन्स एक दूसरे के पैरेलल चलती हैं, जैसा कि इस मामले में है। हम इस प्रकार को क्या कहते हैं? हम आमतौर पर इस प्रकार को पैरेलल वेनेशन कहते हैं। केला, नारियल, धान, गेहूँ जैसे पौधे और यहाँ तक कि घास की पत्तियों में पैरेलल वेनेशन देखी जा सकती है। चलिए पत्ते की सतह को और ज्यादा बारीकी से देखते हैं। हमें सतह पर कुछ बारीक पोर्स दिखाई देंगे। क्या आप जानते हैं कि इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें स्टोमाटा कहते हैं। अब इन बारीक पोर्स का क्या काम हो सकता है? गैसेस की अदला-बदली में स्टोमाटा मदद करता है। स्टोमाटा के जरिए कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन और वाटर वेपर पत्ते में घुसते या बाहर निकलते हैं। स्टोमाटा क्या दोनों ऊपरी और निचली सतह पर एक ही संख्या में होते हैं?
जी नहीं, पत्तों की निचली सतह पर स्टोमाटा की संख्या काफी ज्यादा होती है। अब आप बताइए, क्या ये स्टोमाटा सिर्फ पोर्स हैं या फिर उनकी कोई विशिष्ट संरचना भी होती है? स्टोमाटा असल में पोर्स हैं, इसमें कोई संदेह नहीं, लेकिन इन पोर्स की रक्षा गार्ड सेल्स करते हैं। स्टोमाटा के खुलने और बंद होने को गार्ड सेल नियंत्रित करते हैं। अब हमने पत्तियों की संरचना को देख लिया है। आइए हम आने वाले वीडियो में पत्तियों के कार्यों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं।